Hello everyone, कैसे हैं आप लो? I hope कि आप लो बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहा होंगे तो आज हम देखने वाले हैं Class 12 English में Poetry का Chapter 6 जिसका नाम है The Soldier का Objective Question तो चलिए सुरू करते हैं Question No.1 में है कि the line in hearts at peace under an English heaven is taken from death यानि यह जो line है जहाँ पे कभी कहना चाते हैं कि इस English heaven में यानि England के heaven में दिल को बहुत ही सांती मिलती है, सुकून मिलता है और यह जो line है वो किस कभीता से ली गई है तो आपको पता होना चाहिए कि यह जो line है वो Poem No.6 जिसका नाम है The Soldier से लिया गया है इसलिए Option B The Soldier इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ Question No.2 में है कि Rupert Brooke Prejudice Tess यानि इस कभीता के जो कभी हैं जिनका नाम है Rupert Brooke वो किस देश की प्रसंसा करते हैं तो जब आप ये chapter पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस chapter के जो लेकक हैं जिनका नाम है Rupert Brooke वो England Dess की प्रसंसा करते हैं इसलिए Option A England इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ Question No.3 में है कि The Soldier is Dess यानि यह जो कभीता है जिसका नाम है The Soldier वो क्या है? तो आपको पता होना चाहिए कि यह जो कभीता है जिसका नाम है The Soldier वो एक सोनेट है अब सोनेट का मतलब होता है एक ऐसा कभीता जो की 14 lines का होता है यानि जिसमें 14 lines होती हैं उन्ही को हमनु सोनेट कहते हैं इसलिए option B, a sonet इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 4 में है कि the soldier is dash poem यानि यह जो कभीता है जिसका नामें the soldier वो किस तरीके की कभीता है तो जब आप यह chapter पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि the soldier एक patriotic poem है यानि इस कभीता में देश भक्ती के बारे में बताया गया है इसलिए यह एक patriotic poem है तो हम कह सकते हैं कि इसका correct answer हो जाएगा option number C, a patriotic तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 5 में है कि the soldier deals with death यानि यह जो कभीता है जिसका नामें the soldier इसमें किस देश की चरचा की गई है तो जब आप इस chapter को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस chapter में England नामक देश की चरचा की गई है इसलिए option D, England इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 6 में है कि the term concealed stands for death in the soldier यानि यह जो कभीता है जिसका नामें the soldier इसमें एक सब्द का पर्योग किया गया है concealed तो हमसे पुछा गया है कि concealed सब्द का meaning क्या होता है तो यह भी हमें chapter में बताया गया है कि concealed सब्द का meaning होता है hidden यानि छुपा हुआ इसलिए option A इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 7 में है कि according to the soldier England has given her natives her flower test अपने निवासियों को यानि अपने natives को fool दिया है प्रेम करने के लिए इसलिए option B to love इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 8 में है कि who has composed the poem the soldier यानि या जो कभीता है जिसका नाम है the soldier इसको किस ने लिखा है तो ये भी हमें chapter के introduction में ही बताया गया है कि the soldier को Rupert Brooke ने लिखा है इसलिए option A Rupert Brooke इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 9 में है कि Rupert Brooke was born in task यानि इस chapter के जो कभी हैं जिनका नाम है Rupert Brooke उनका जनम कब हुआ था question number 10 में है कि Rupert Brooke was died in task यानि इस chapter के जो कभी हैं जिनका नाम है Rupert Brooke उनकी मिर्दु कब हुई थी तो ये भी chapter के introduction में ही बताया गया है कि Rupert Brooke की मिर्दु 1915 में हुई थी इसलिए option C 1915 इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 11 में है कि Rupert Brooke is remembered as a desk यानि इस chapter के जो लेखक हैं जिनका नाम है Rupert Brooke उनको कैसे कभी के रूप में जना जाता है तो जब आप ये chapter पढ़ेंगे तो यहाँ पे introduction में ही बताया गया है कि Rupert Brooke को war poet के नाम से भी जाना जाता है इसलिए option D war poet इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 12 में है कि Brooke inspired patriotism in the dash phase of first world war तो जब आप ये chapter पढ़ेंगे तो वहाँ पे सुरात में ही बताया गया है कि Robert Brooke ने early phase of first world war यानि first world war के सुरवाती तोर में ही अपने देशवासियों के अंदर देशभक्ती की भावना को जगाया इसलिए option A early phase of first world war इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 13 में है कि Rupert Brooke has written the poem dash यानि Rupert Brooke ने किस कविता को लिखा है तो आपको पता होना चाहे कि Rupert Brooke ने poem number 6 जिसका नाम है The Soldier उसको लिखा है इसलिए option C The Soldier इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 14 में है कि The Soldier is a dash poem यानि The Soldier किस तरीके की कविता है तो आपको पता होना चाहे कि The Soldier एक war poem है यानि यह एक ऐसी कविता है जिसमें mainly war के बारे में यानि युद्ध के बारे में बताया क्या है इसलिए option B war is का correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ question number 15 में है कि The Images and Praises of Das run through both the estanjas यानि इस कविता में जो दो estanjas दी गई है उनमें किस देश के चितर को वर्णन किया गया है और उनकी प्रशंसा की गई है तो जब आप ये chapter पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस पूरे कविता में England देश को दर्साया गया है उसकी चितर को दिखाया गया है और उसकी प्रशंसा की गई है इसलिए option A England इसका correct answer होएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ यानि जब सैनिक सहीद हो जाएगे और जिस जगह पे उनको दफनाया जाएगा तो उस जगह को किसका हिस्सा माना जाएगा तो ये भी हमें chapter में बताया गया है कि कवी कहते हैं कि जब कोई सैनिक सहीद हो जाएगे और उन्हें जिस जगह पे दफनाया जाएगा तो वो जमीन का टुकड़ा सदा के लिए England का हो जाएगा इसलिए option D England इसका correct answer हो जाएगा इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 17 में है कि the speaker of the poem the soldier each a desk यानि यह जो कविता है जिसका नाम है the soldier यहाँ पे जो वक्ता है यानि speaker है वा खुद क्या है तो यह भी आपको पताऊना चाहिए कि the soldier chapter में जो speaker है यानि वक्ता है वा खुद एक soldier है यानि सैनिक है इसलिए option B soldier इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 18 में है कि the poem dash is a patriotic poem यानि यहाँ पे दी गई कविताओं में से कौन ऐसी कविता है जो कि एक patriotic poem है यानि देश भक्ती से जुड़ी हुई कविता है तो आपको पता होना चाहिए कि poem number 6 जिसका नाम है The Soldier वह एक patriotic poem है यानि देश भक्ती से जुड़ी हुई कविता है इसलिए option C The Soldier इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 19 में है कि Rupert Brooke is speak in the guise of an dash soldier यानि इस कविता के जो कवी हैं जिनका नाम है Rupert Brooke वह इस कविता में किस देश के सैनिक के रूप में बोलते हैं जब आप ये chapter पढ़ेंगे तो वहाँ पर बताया गया है कि Rupert Brooke England के सैनिक के रूप में बोलते हैं इसलिए इसका correct answer हो जाएगा option number A English soldier अब जैसे कि भारत देश के जो निवासी होते हैं उनको हम लोग Indian कहते हैं France के जो निवासी होते हैं उनको हम लोग French कहते हैं उसी प्रकार से जो England के निवासी होते हैं उनको हम लोग English कहते हैं इसलिए option A English soldier इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 20 में है कि the poem dash is a sonate यानि यहाँ पे दी गई कविताओं में से कौन ऐसी कविता है जो कि एक sonate है तो सबसे पहले आपको यह पताओना चाहिए कि sonate एक ऐसी कविता होती है जिसको 14 lines में यानि 14 line में लिखा होता है और ये भी आपको पताओना चाहिए कि poem number 6 जिसका नाम है the soldier वह 14 lines में लिखी हुई है इसलिए वह भी एक sonate है so हम कह सकते हैं कि option B the soldier इसका correct answer हो जाएगा तो इसपे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 21 में है कि a dust home dash bore shaped mid aware dash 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 तो आपको पताओना चाहिए कि यह जो line है वह poem number 6 यानि the soldier से लिया क्या है जहाँ पे कभी अपने आपको एक धूल का कर्ण बताते हैं और कहते हैं कि एक ऐसा कर्ण जिसको England ने bore किया है यानि जनम दिया है shape किया है और इसको जानकार बनाया है तो इसलिए हम कहा सकते हैं कि इसका correct answer हो जाएगा option number C England तो इसपे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 22 में है कि my tongue every dash of my blood formed from this soil this air तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि यह जो question है वो इस scepter का है ही नहीं और अगर आपको पता है कि यह question किस scepter का है तो आप हमें comment में जरूर बताइएगा चलिए इस सवाल को बनाते हैं तो यहाँ पर कभी कहना चाहरे है कि my tongue यानि मेरी जो जवान है every dash of my blood यानि every atom of my blood यानि मेरे खून का एक एक कतरा है formed from this soil वो इसी मिटी से बना हुआ है this air इसी हवा से बना हुआ है इसलिए इसका correct answer हो जाएगा every atom of my blood यानि option number B तो इस पर लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 23 में है कि the poet in the soldier is defecting the mysteries of TAS यानि यह जो कभीता है जिसका नामें the soldier यहाँ पे जो कभी है वो किस चीज के रहस्य को बताते हैं तो जब आप यह चेप्टर पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि the soldier chapter में कभी जो है वो war के यानि युद्ध के रहस्यों को बताते हैं इसलिए option A war इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 24 में है कि a sonet is a poem of death lines तो अब तक आपको याद हो गया होगा कि sonet एक ऐसी कभीता होती है जो की 14 lines यानि 14 lines से बनी होती है इसलिए option B 14 इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 25 में है कि if I should die think only this my me is taken from death यानि या जो line है जहाँ पे कभी कहना चाह रहे है कि अगर मैं मर जाओ तो मेरे बारे में केवल इतना ही सूचना या line किस कभीता से लिया गया है तो आपको पता होना चाहिए कि या जो line है वो poem number 6 जिसका नाम है the soldier से लिया गया है इसलिए option C इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 26 में है कि a pulse in the eternal mind no less is written by death या जो line है जहाँ पे कभी कहते हैं कि a pulse in the eternal mind no less या किसके दोबारा लिखा गया है तो आपको पता होना चाहिए कि या जो line है या poem number 6 the soldier से लिया गया है जिसके writer है Rupert Brooke इसलिए इसका correct answer हो जाएगा option number D Rupert Brooke तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 27 में है कि her sights and sounds dream happy as her day is taken from death या जो line है जहाँ पे कभी कहते हैं कि her sights and sounds dreams happy as her day या line किस कभीता से लिया गया है तो जैसा कि आप sprint पे देख सकते हैं कि या जो line है वो poem number 6 the soldier से लिया गया है इसलिए option C इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ question number 28 में है कि the soldier in the poem the soldier is test या जो कभीता है जिसका नाम है the soldier इसमें panic किस देख के होते हैं तो यह भी हमें chapter में बताया गया है कि the soldier कभीता में जो सिपाही होते हैं वो England देख के होते हैं इसलिए option B English इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक तो यहाँ पे होता है आपका chapter समाप आपने यहाँ तक वीडियो को देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्या बाद अब आपसे मिलते हैं हम अगले chapter में तब तक के लिए अगर आपको किसी परकार का doubt है तो आप हमें comment में लिखके जरूर पूछ सकते हैं हम आपके doubt को solve करने की पूरी कोसिस करेंगे Thank you very much